नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, Live In Relationship क्या है ये तो आप सब लोग जानते ही हैं, लेकिन जिनकी शादी नहीं हुई वो livein relationship में रहते हैं तो वो एक अलग बात है, लेकिन शादीशुदा व्यक्ति अपने पार्टनर को छोड़ करके दूसरे किसी पार्टनर के साथ में livein relationship के अंदर यदि रहता है तो उसके क्या अधिकार हैं, आज के इस वीडियो में यही डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, भारतीय संस्कृति में विवाह के पक्षकार आपस में साथ रहकर के जीवन यापन करने की परंपरा का निर्वाह करते हुए भी कई बार बिना डाइवोर्स किए ही अन्य किसी दूसरे पार्टनर के साथ में बिना शादी किए livein में रहने का निर्णय ले लेते हैं। और इसको सामाजिक रूप से अगर हम देखें तो ये एक अपराध माना जाता रहा है और समय-समय पर इस व्यवस्था पर उंगली भी उठती रही है। लेकिन कई मामलों में देखने में आया है कि यदि विवाहित व्यक्ति को भी माननीय न्यायालय द्वारा livein के संबंधों में रहने के लिए संरक्षित किया जाता रहा है और उन्हें पुलिस प्रोटेक्शन भी दिलवाया गया है, क्योंकि सामाजिक स्तर पर भले ही ऐसे रिश्तों को अस्वीकार कर दिया जाता है, लेकिन संविधान का अनुच्छेद इक्कीस, इक्कीस के अंतर्गत प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के आधार पर इन रिश्तों को समय-समय पर प्रोटेक्शन दिया जाता रहा है। अनुच्छेद 21 के अनुसार यानी article21 प्रत्येक व्यक्ति को यह अधिकार है कि वह स्वतंत्र रूप से जीवन यापन ऐसे किसी भी व्यक्ति के साथ कर सकता है जो कि बालिग है। एक दोनों पक्षकार बालिग होते हुए साथ में रहने का निर्णय लेते हैं, मात्र विवाह होने के मतलब विवाहित होने के आधार के ऊपर किसी भी व्यक्ति को बाउंड नहीं किया जा सकता कि वह अपनी मर्जी के पार्टनर के साथ जीवन यापन ना करे। यहाँ तक कि दोस्तों, भारतीय कानून में livein के कारण किसी व्यक्ति को दंडित करने का कोई प्रावधान भी नहीं है। हालांकि इस प्रकार के रिश्ते के आधार पर विवाह का अन्य पक्षकार डाइवोर्स के लिए आवेदन करने का अधिकार अवश्य रखता है। दो बालिग व्यक्ति, चाहे वे किसी भी धर्म, किसी भी जाति से संबंधित हो, यदि वह अपनी मर्जी से साथ में रहते हैं और यदि वह अन्य व्यक्ति से विवाहित भी हैं, तब भी livein के कारण किसी भी सजा के हकदार नहीं होते हैं। यहाँ तक कि livein रिलेशन में रहते हुए यदि पक्षकारों के बीच में कोई संतान उत्पन्न होती है तो उसे जायदाद प्राप्त करने का भी पूरा अधिकार होता है। इस रिलेशन से उत्पन्न संतान वैध मानी जाती है और यदि उसे अपने माता-पिता के नाम का उपयोग उपभोग करना पड़े तो उसका भी उसे पूर्ण अधिकार होता है। Live in relations में रहते हुए यदि महिला को वैध पत्नी का दर्जा प्राप्त ना हो, लेकिन यदि न्यायालय संतुष्ट है तो ऐसी पत्नी को भी भरण पोषण दिलवा सकता है और पक्षकारों से उत्पन्न संतानों के भरण पोषण की राशि भी निश्चित करवा सकता है। इस प्रकार के संबंधों में रहते हुए यदि पक्षकार अपने हक व अधिकार की संपत्ति एक दूसरे को देना चाहें तो वो दे सकते हैं। संपत्ति की वसीयत livein पार्टनर के नाम कर सकते हैं। स्कूल कॉलेजों में दाखिला लेते समय livein पार्टनर के बच्चे पिता के नाम में अपनी माता के livein पार्टनर का नाम पिता के तौर पर उपयोग में ले सकते हैं। हिंदू लॉ भी इस प्रकार के रिलेशन से उत्पन्न संतानों को संरक्षित करता है और उन्हें वाजिब हक की पैरवी करने का भी अधिकार देता है। livein रिलेशन में रहते हुए चाहे कितना लंबा समय क्यों ना गुजरा हो, लेकिन ऐसे पार्टनर अपने पूर्व पार्टनर को बिना तलाक दिए हुए वैध पति पत्नी का स्थान हासिल नहीं कर सकते, क्योंकि हिंदू विवाह बिना तलाक लिए द्विविवाह को यानी दो विवाह को प्रतिबंधित करता है। तो दोस्तों, आप विवाहित होते हुए अपने पसंद के पार्टनर के साथ में बिना शादी के livein में रह तो सकते हैं, लेकिन बिना तलाक दूसरी शादी नहीं कर सकते। हालांकि संतान को जन्म दे सकते हैं, वो जायज भी मानी जाएगी। अनुच्छेद 21 के अंतर्गत इस परिपाटी को कानून का संरक्षण प्राप्त होता है।
तो दोस्तों, अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और दोस्तों के साथ में अपने इस वीडियो को शेयर भी कर दें। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, फिर किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।